नमस्कार, स्वागत है आपका Meenakshi's Kitchen में। आज मैं शेयर कर रही हूँ हरे प्याज के पकोड़े की रेसिपी। हरे प्याज इस समय मार्केट में इजीली अवेलेबल है, तो इसके पकोड़े आप बहुत इजीली बना सकते हैं। खाने में ये टेस्टी भी बहुत बनते हैं। तो मैंने यहाँ पर ले लिया ये हरा वाला प्याज। हरे वाले प्याज को पहले हम साफ़ कर लेंगे, यानी इसके पीले पीले पत्ते हम हटा देंगे इस तरीके से। पीले पत्ते हटाने के बाद इसका ऊपर वाला पार्ट हम कट कर देंगे। जो ये रूट वाला पार्ट है इसे हम कट कर देंगे। सारे ही प्याज इस तरीके से हमें साफ़ करके ले लेने हैं। साफ़ करने के बाद इसको अच्छे से आप धो लें। धोने के बाद इसका ये ऊपर वाला पार्ट जो वाइट वाला पार्ट है इसे मैं कट करके अलग से रख रही हूँ। चाहे तो इसे भी आप पकौड़ों में डाल सकते हैं। फ़िलहाल मैं नीचे वाले पार्ट को बारीक बारीक चॉप कर रही हूँ। थोड़े पतले वाले प्याज मुझे मिले हैं यहाँ पर। प्याज को साफ़ करने के बाद दो तीन बार इसको अच्छे से आप धो लें, उसके बाद ही इसे आप चॉप करें। तो ये देखिए प्याज को मैंने बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करके ले लिया है। अब प्याज को मैंने डाल दिया एक मिक्सिंग बोल में ताकि इसके हम पकोड़े बना सकें। पकोड़े बनाने के लिए मैं इसके लिए बना लूँगी पहले एक मसाला। पैन में डाल देंगे एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया, बहुत थोड़े से मैं डाल दूँगी इसमें सौंफ, आधा चम्मच डालेंगे इसमें ज़ीरा। अब मैं इसमें डालूँगी सात से आठ दाने साबुत काली मिर्च के। अब इसमें डाल देंगे दो सूखी हुई लाल मिर्चें और बिल्कुल स्लो हीट पे इस मसाले को हमें रोस्ट करना है। मसाले हमारे जलने नहीं चाहिए, हल्का हल्का ही मसाले को हमें रोस्ट करना है। मसाले को रोस्ट आप कर लेंगे तो उसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा और बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है पकौड़ों में इस मसाले का। तो ये देखिए ये मसाले मेरे रोस्ट हो गए अच्छे से। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी और इसे मैं प्लेट में निकाल कर रख दूंगी ताकि ये ठंडे हो जाएं। उसके बाद इस मसाले को हम यूज़ करेंगे। अब जो मसाला हमने रोस्ट करके रखा था वो ठंडा हो गया है अच्छे से, तो उसे हमें ग्राइंड करना है। इस मसाले को मैं डाल दूंगी ग्राइंडर के जार में। साथ ही हम इसमें कुछ और चीज़ें भी ऐड कर देंगे, उसके साथ ही इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर ले ली दो हरी मिर्च और थोड़ी सी ले ली मैंने यहाँ पर ये अदरक। इन दोनों को भी इसमें डाल देंगे और इसे हम दरदरा पीस लेंगे। इस मसाले को आप बिल्कुल फाइन ना पीसे, दरदरा ही इसे आप रखें। चाहे तो इसमें आप लहसुन भी डाल सकते हैं मसाले के अंदर। तो ये देखिए मसाला मेरा ग्राइंड हो गया इस तरीके से। अब इस मसाले को हम डाल देंगे प्याज में, जो हमने प्याज कट करके रखे हुए हैं। सारा ही मसाला इसमें मैं डाल दूंगी। मैंने इसमें लहसुन ऐड नहीं की है। अगर आप चाहें तो अदरक और हरी मिर्च के साथ इसमें लहसुन भी साथ में ही ग्राइंड कर सकते हैं। सारा मसाला ये मैंने इसमें डाल दिया। अब मैंने यहाँ पर ले लिया एक बड़े साइज़ का आलू। आलू को इस तरीके से मैंने छोटे पीसेस में कट कर लिया है। मैंने यहाँ पर एक ही आलू लिया है। आलू को आप बिल्कुल छोटे और पतले पीसेस में कट करके ही इसमें ऐड कर दें ताकि वो कच्चे ना रहें फ्राई करते समय। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी बारीक कटे हुए धनिया।
अब इसमें ऐड कर देंगे एक कप बेसन। फ़िलहाल मैंने इसमें एक कप बेसन ऐड किया है, अगर आपको ज़रूरत लगे तो बाद में भी इसमें आप ऐड कर सकते हैं। दो बड़े चम्मच ऐड कर देंगे चावल का आटा। चावल का आटा ऐड करने से हमारे पकौड़े एकदम क्रिस्पी बनेंगे। बहुत थोड़ा सा ऐड कर दिया मैंने इसमें हल्दी पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला ऐड कर देंगे। अब ऐड कर देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। पानी मैं इसमें अभी बिल्कुल भी ऐड नहीं कर रही हूँ। इसको अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। जो ये प्याज है और आलू अपना पानी रिलीज़ करेगा नमक ऐड करने से, तो उससे ही ये बैटर हमारा बनकर तैयार हो जाएगा। अगर आपको ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा पानी के छींटे इसमें आप लगा सकते हैं। तो ये देखिए पकौड़ों का मेरा बैटर बनकर तैयार हो गया है। अच्छे से ये बाइंड भी हो रहा है। ये देखिए इस तरीके से। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी दो pinch baking soda. Baking soda add करने से हमारे पकौड़े एकदम खस्ता भी बनेंगे। ज़्यादा बिल्कुल भी आप ऐड ना करें, नहीं तो पकौड़े ऑयल भी एब्जॉर्ब कर सकते हैं। और एकदम फूले फूले पकौड़े हमारे ये बनकर तैयार होंगे। अब इसको मैं हाथों की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ एक बारी। और ये देखिए इस तरीके से ये पकौड़ा का बैटर हमारा बनकर तैयार हो गया है। चेक करने के लिए इस तरीके से आप एक पकौड़ा बनाकर देख सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से बहुत इजीली ये बाइंड हो रहा है, टूट नहीं रहा है। इसका मतलब इसके पकौड़े बहुत ही इजीली बनकर तैयार हो जाएंगे। अगर आपका बैटर इजीली बाइंड ना हो यानी पकौड़े इसके ना बने तो इसमें आप थोड़ा सा बेसन और भी ऐड कर सकते हैं। अब इस तरीके से बैटर हाथों में लेकर हम ऑयल में डालते जाएंगे। ऑयल मैंने पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था। तो इन पकौड़ों को मैं डबल फ्राई करने वाली हूँ, यानी जैसे मैंने इसमें पकौड़े डाल दिए फ्राई करने के लिए, जब ये हल्के से फ्राई हो जाएंगे यानी कच्चे ही होंगे बीच में से, तब इसे मैं निकाल दूंगी। और कुछ देर रखने के बाद मैं इसे फ्राई कर दूंगी। तो सारे ही पकौड़े पहले मैं कच्चे इस तरीके से बना लेती हूँ। तो ये पकौड़े ये देखिए कच्चे हमारे फ्राई हो गए हैं। अभी अच्छे से ये क्रिस्प नहीं हुए हैं और अंदर से भी अच्छे से ये पके नहीं हैं। तो मैं इसे निकाल कर एक प्लेट में रखती जा रही हूँ। सारे ही कच्चे पकौड़े इस तरीके से मैं बनाकर पहले रख लूँगी और जब मुझे पकौड़े खाने होंगे यानी किसी को सर्व करने होंगे तब मैं इसे दोबारा फ्राई कर लूँगी। इस तरीके से अगर आपके घर में गेस्ट आने वाले हों तो कच्चे ही पकौड़े पहले से ही आप बनाकर रख लें और बाद में इसे आप दोबारा फ्राई कर लें। अब पकौड़ों को मैं दोबारा से फ्राई कर रही हूँ। दोबारा से आप इसमें कितने भी पकौड़े डाल सकते हैं। ये देखिए काफ़ी सारे पकौड़े मैंने एक बार में डाल दिए, आपस में ये बिल्कुल भी चिपकेंगे नहीं और काफ़ी सारे पकौड़े एक बार में ही फ्राई हो जाते हैं। अब इन पकौड़ों को अच्छे से क्रिस्प होने तक हम फ्राई कर लेंगे। इन पकौड़ों को डबल फ्राई करने का फ़ायदा ये है, जैसे हमने इसमें आलू ऐड किया है, पकौड़े हम कच्चे फ्राई करके निकाल लेंगे तो पकौड़े अंदर से गर्म ही होंगे और आलू अंदर से पकता रहेगा। और कुछ देर बाद जब इसे हम दोबारा फ्राई करेंगे तो वो अंदर से भी अच्छे से पक जाएगा। इस तरीके से हमारे बहुत ही बढ़िया पकौड़े बनकर तैयार होंगे। तो ये पकौड़े हमारे तैयार हो गए हरे प्याज के।
आपको इन Hare Pyaz ke Pakode की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो तैयार हैं हमारे Hare Pyaz ke Pakode. तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।